Politics, the politics संक्षिप्त सारांश हिंदी में। लेखक अरस्तु, aristotle. अरस्तु की पुस्तक The politics राजनीतिक सिद्धांतों पर आधारित एक प्रमुख ग्रंथ है। यह मानव समाज, सरकार और उनके बीच के संबंधों को समझने की कोशिश करती है। इसमें अरस्तु ने विभिन्न सरकारों की संरचना, उनके उद्देश्य और नागरिकों के अधिकारों व कर्तव्यों पर चर्चा की है। यह किताब हमें राजनीतिक व्यवस्था की गहरी समझ प्रदान करती है और आज भी प्रासंगिक है। आइए इसके प्रमुख बिंदुओं पर एक नजर डालते हैं। एक, मनुष्य स्वभाव से राजनीतिक प्राणी है। अरस्तु के अनुसार मनुष्य स्वाभाविक रूप से एक सामाजिक और राजनीतिक प्राणी है। वह समाज में रहकर ही अपनी क्षमता का पूर्ण विकास कर सकता है। एक अच्छी राजनीतिक व्यवस्था के तहत नागरिक एक सामूहिक लक्ष्य की दिशा में काम कर सकते हैं और एक सभ्य समाज का निर्माण कर सकते हैं। दो, शासन के रूप। अरस्तु ने तीन प्रमुख प्रकार के शासन बताए हैं। राजतंत्र, मोनार्की, एक व्यक्ति का शासन जिसमें सम्राट या राजा सर्वोच्च होता है। अरिस्टोक्रेसी, एरिस्टोक्रेसी, कुछ श्रेष्ठ व्यक्तियों का शासन जो जो समाज के अच्छे और योग्य लोग होते हैं। लोकतंत्र, डेमोक्रेसी, जनता का शासन जिसमें सभी नागरिक शासन में भाग लेते हैं। हर शासन का एक विकृत रूप भी होता है, जैसे कि राजतंत्र का तानाशाही, टायरनी, अरिस्टोक्रेसी का कुलीन तंत्र, ऑलिगार्की, आकी और लोकतंत्र का भीड़ तंत्र, मॉब रूल। तीन, राज्य का उद्देश्य। अरस्तु के अनुसार राज्य का प्रमुख उद्देश्य अपने नागरिकों के नैतिक और सामाजिक कल्याण को सुनिश्चित करना है। राज्य केवल सुरक्षा और कानून व्यवस्था के लिए नहीं, बल्कि नागरिकों की खुशी और सद्गुणों को बढ़ाने के लिए भी जिम्मेदार है। एक अच्छा राज्य वह है जो अपने नागरिकों को सही तरीके से जीवन जीने के अवसर प्रदान करता है। चार, सर्वश्रेष्ठ शासन की खोज। अरस्तु के अनुसार कोई एक सर्वश्रेष्ठ शासन प्रणाली नहीं है। हर समाज की अपनी विशिष्ट परिस्थितियाँ होती हैं और उसके आधार पर ही सबसे उपयुक्त शासन का चुनाव किया जाना चाहिए। आदर्श शासन वह है जिसमें नागरिकों की भलाई और न्याय सुनिश्चित हो। पांच, मध्य वर्ग का महत्व। अरस्तु का मानना था कि एक स्थिर और सफल राज्य के लिए मध्य वर्ग, मिडिल क्लास का होना बेहद जरूरी है। अगर राज्य में केवल धनी और गरीब लोग होंगे तो समाज में असंतुलन और संघर्ष पैदा होगा। मध्य वर्ग अंतिम संतुलन बनाए रखता है और समाज में स्थिरता और न्याय को बढ़ावा देता है। छह, न्याय और कानून। अरस्तु ने न्याय को राजनीतिक जीवन का सबसे महत्वपूर्ण तत्व माना। कानूनों को न्यायिक सिद्धांतों पर आधारित होना चाहिए ताकि सभी नागरिकों को समान अवसर और सुरक्षा मिल सके।
न्याय तब होता है जब राज्य सभी नागरिकों के प्रति निष्पक्ष होता है और व्यक्तिगत हितों से ऊपर उठकर समाज के हित में फैसले लेता है। सात। शिक्षा और नैतिकता का महत्व। अरस्तु ने शिक्षा को एक अच्छे नागरिक के विकास का आधार माना। एक शिक्षित नागरिक ही अपने कर्तव्यों को सही तरीके से निभा सकता है और एक अच्छे राज्य का निर्माण कर सकता है। राज्य का यह कर्तव्य है कि वह अपने नागरिकों को नैतिकता और सद्गुणों की शिक्षा दे ताकि वे समाज में सकारात्मक भूमिका निभा सकें। आठ। गुलामी पर अरस्तु का दृष्टिकोण। अरस्तु ने अपने समय की सामाजिक व्यवस्था के अनुसार गुलामी को स्वीकार किया, लेकिन उसने यह भी कहा कि गुलामी केवल उन्हीं के लिए उचित है जो स्वभाव से गुलाम हैं। हालाँकि आज के संदर्भ में यह विचार अस्वीकार्य है। निष्कर्ष, the politics अरस्तु की राजनीतिक विचारधारा और समाज के संगठन पर गहन चिंतन है। यह किताब बताती है कि राज्य का उद्देश्य केवल सुरक्षा और प्रशासन तक सीमित नहीं है, बल्कि यह नागरिकों के नैतिक और सामाजिक विकास के लिए भी जिम्मेदार है। अरस्तु का मानना था कि एक अच्छा राजनीतिक ढांचा वही होता है जो न्याय और नैतिकता पर आधारित हो और जहाँ मध्य वर्ग महत्वपूर्ण भूमिका निभाता हो।